किसान साथियों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो अपना मनपसंद YouTube channel agriculture expert. आज के इस वीडियो में किसान भाइयों के लिए लेकर क्या हूं नरमा की खेती से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। जी हाँ दोस्तों, किसान भाइयों के बहुत सारे फ़ोन कॉल्स और मैसेज आ रहे हैं कि सर नरमा की फसल के अंदर ऐसा क्या किया जाए जिससे फूल व फल ज़्यादा से ज़्यादा बने। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रकृति के साथ खिलवाड़ न करें, क्योंकि कोई भी पौधा है, कोई भी किस्म है उसकी, या फिर किसी भी फसल के अंदर बात करें तो उसमें फूल व फल बनने की प्रक्रिया डिपेंड करती है कि उस पौधे के अंदर जेनेटिक्स जो क्षमता डाली गई है, कैपेसिटी डाली गई है, उसी हिसाब से वो फूल व फल उठाएगा। मान लीजिए यदि आपकी कैपेसिटी एक क्वार्टर की यानी एक पौवा पीने की है और आपको कोई एक बोतल थमा दे तो आप उल्टियाँ ही करोगे, ना कि उस सारी को पचा जाओगे। ठीक वैसा ही पौधों के साथ भी होता है। अगर आप इसको कुछ भी अनाप शनाप केमिकल डाल करके फूल व फल बनवा भी देंगे तो पौधा साट मार जाएगा, वो पूरे फलों टिंडों में नहीं बदलेंगे। तो यही आपको नहीं करना है। हालांकि कंपनियां जो भी हैं, पेस्टिसाइड्स कंपनियां, उनका काम होता है किसानों को लूटना। जब भी आप किसी भी खाद बीज की दुकान पर जाकर ये बोलोगे कि हमारे नरमा कपास की फसल के अंदर फूल व फल नहीं आ रहे तो क्या करें, वो आपको अनाप शनाप यानी थैले भर भर के केमिकल दे देंगे, ये छिड़क दो वो छिड़क दो। उनको पैसा बन रहा है, उनको पैसे बनाने से मतलब है। आपको क्या करना है, ज़्यादा केमिकल के भरोसे नहीं रहें। सबसे पहली चीज़ तो ये है, जब तक पिछवा हवाएं नहीं चलेगी, नरमा और कपास चाहे कोई भी फसल हो उसके अंदर फ्लोरिंग और फ्रूटिंग की प्रक्रिया इतनी बेटर जो आप चाहते हैं वो नहीं हो पाएगी। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है, पिछवा हवाएं चलने का इंतजार थोड़ा करें। दूसरी चीज़, जो किसान भाई अभी चिंतित हो रहे हैं कि नरमा की फसल में इतने फल, फूल व फल नहीं है, तो अभी वो टाइम भी नहीं आया है कि नरमा कपास के अंदर जितना आप चाहते हैं उतना फूल व फल बन जाए। तीसरी चीज़ मैं आपको बताऊंगा, ऐसे टॉनिक या ऐसी चीज़ें ही डालें जो अपने घर पे ही उपलब्ध हो, उनका आप प्रयोग करें। इससे पहले हमने चैनल पे एक वीडियो डाल रखी है, दलाल घोल कैसे बनाएं, उसका यदि आप प्रयोग करते हैं तो कम खर्चे के अंदर बाजार से कुछ नहीं लेके आना, जो चीज़ें आपके पास घर में उपलब्ध हैं उन्हीं चीज़ों का प्रयोग करके आप दलाल घोल बना सकते हैं और बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। पंद्रह दिनों के या दस दिनों के अंतराल पे दो स्प्रे कर दें, आपको कोई टॉनिक डालने की जरूरत नहीं है। नरमा कपास की फसल में बहुत ही अच्छे फ्लोरिंग और फ्रूटिंग होगी। यदि फिर भी आप कोई केमिकल इत्यादि खेत में डालना चाहते हैं तो मैं आपको बहुत ही कम खर्चे का आसान सा एक टॉनिक बताता हूं, जिसका आप उपयोग करके नरमा कपास के अंदर बेहतरीन फ्रूटिंग ले सकते हैं। इसके लिए आपको काम में लेना है एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस और साथ में इफको का प्रोडक्ट आता है ह्यूमेत्सु, उसको ढाई सौ एम एल ह्यूमेत्सु और एक से डेढ़ किलो एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस एक एकड़ के अंदर आपको छिड़काव करना है। इसके अलावा दूसरा, आप ह्यूमेत्सु नहीं मिलता है तो उसके साथ में आप एग्रोमिन मैक्स ले सकते हैं, दो सौ से ढाई सौ ग्राम, उसको एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस के साथ मिला करके स्प्रे करें। दोनों ही बहुत ही सस्ते और अच्छे टॉनिक हैं, बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। फिर भी यदि आपके मन में कोई डाउट शंका रह जाती है तो आप अपना सवाल वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, जितना जल्दी हो सके आपको उसका जवाब मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें और दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि भविष्य में भी आपको खेती किसानी से जुड़ी हर एक महत्वपूर्ण अपडेट सबसे पहले प्राप्त हो।